नमस्कार, आदाब, मेरा नाम है देवांशु। ये बोर्ड जो आप देख रहे हैं इसमें लिखा हुआ है कि ये jain mandir जाने का रास्ता है। तो आज हम आए हुए हैं एक jain mandir में। मैं एंट्रेंस आपको दिखा दूं, वो दो गेट हैं। ये सामने मैंने गाड़ी पार्क की हुई है, पार्किंग यहाँ सफिशिएंट है। सामने ही सर्विस रोड है, तो वहाँ पे गाड़ी आराम से आप पार्क कर सकते हैं। देखें कितना खूबसूरत है। ये मैं दूसरी बार आज यहाँ पे आया हूँ। पहली बार मैं यहाँ आया था तो कोरोना काल चल रहा था, तो उस समय ये बंद था। वो मेरी गाड़ी खड़ी हुई है, दो गेट्स हैं, तो मैंने यहाँ पार्क किया हुआ है। ये इनका jainism धर्म का झंडा है। ये पहला मंदिर है ये, और इसके बाद फिर हम ऊपर चढ़ेंगे फर्स्ट फ्लोर पे। नीचे मेन हॉल है जहाँ पे इनके जो डे टू डे एक्टिविटीज़ होती हैं या कॉन्फ्रेंस मीटिंग्स वगैरह होती हैं, वो होती हैं यहाँ पे। ये घंटी है इस प्रकार की, और ये जो है फ़िलहाल बंद है, बट मैं परमिशन लेके आया हूँ तो मैं सारी चीज़ें आपको दिखाऊंगा। हम आए हुए हैं Adhyathm Tirth आत्मा साधना केंद्र, जो कि एक जैन हमारे भाई बहनों का मंदिर है। और इसका एड्रेस मैं बता दूं पहले, ये आप देख लें। ये ग्राउंड फ्लोर पे ये इस तरीके से ये एक है मूर्ति, और मैं इसे अभी अच्छे से बंद कर देता हूँ। और मैं आपको अभी फर्स्ट फ्लोर पे लेके चलूँगा, जहाँ पे मेन मुख्य तौर पे जो मेन मंदिर है। नीचे जैसा मैं कह रहा था कॉन्फ्रेंस हॉल है, ये इस तरह से आप देख सकते हैं। और ऊपर अभी हम चलेंगे। और ये जो है बेसिकली बीच में मंदिर है और दोनों साइड में ना धर्मशाला है। यहाँ पे आप चाहें तो रुक सकते हैं। ये फर्स्ट फ्लोर है, इसके ऊपर सेकंड फ्लोर है। तो फर्स्ट फ्लोर पे भी बेसिकली ये मंदिर है। ये मैं अंदर की साइड आया हूँ, तो वो ग्राउंड फ्लोर पे हमने देखा था स्टार्ट में, ये फर्स्ट फ्लोर पे अभी हम देख रहे हैं। शांति, यहाँ पे कोई भी नहीं है, एक भी बंदा नहीं है फ़िलहाल यहाँ पे। इसका एड्रेस मैं बता रहा था तो मैं कंप्लीट कर देता हूँ। ghevra mod rohtak road delhi पे पड़ता है ये मंदिर। इनकी अपनी वेबसाइट भी है, आत्मार्थी ट्रस्ट डॉट ओ आर जी इनकी वेबसाइट का नाम है। अब एड्रेस की बात हुई है तो डिस्टेंस थर्टी किलोमीटर पड़ता है एयरपोर्ट से, और न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन से ट्वेंटी नाइन किलोमीटर। ये हम फर्स्ट फ्लोर पे आ गए, यानी टॉप मोस्ट फ्लोर। आप देखें यहाँ से कितना सुंदर है। एक चीज़ यहाँ पे ज़रूर है कि साफ़ सफाई का बहुत ख्याल रखा जाता है jain मंदिरों में, बहुत साफ़ है, हर मंदिर में रखा जाता है, बट यहाँ पे ऐसा मुझे लगता है, ये मेरी पर्सनल ओपिनियन है, jain mandir में साफ़ सफाई और शांति, यहाँ पे साइलेंस रहती है, कोई ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं, कोई ज़्यादा शोर हल्ला हुल्ला कुछ नहीं। ये आप देख सकते हैं। ये तीन मंदिर हैं। ये भरत भगवान मंदिर, ये पहला है। ये मैं एक बार ये दरवाज़ा खोल के आपको दिखाता हूँ, हल्का सा ग्लास डोर है, बहुत शांति है यहाँ पे। पूरा तीन एकड़ में ये जो पूरा मंदिर है ये फैला हुआ है। ये सेकंड वाला है। ये हमने भरत स्वामी जी का मंदिर देखा, ये अभी सीमांधर स्वामी जी का है। ये चारों दिशाओं में ये स्वामी जी बैठे हुए हैं, और ऊपर दीवार पे भी अच्छा काम किया हुआ है सीलिंग पे। और ये अच्छी जगह है, देखें आप कितना अच्छा लग रहा है कि नहीं, देखिए कितना, और साफ़ सफाई भी है। तो मैं घूमने का शौकीन हूँ एक्चुअली। ये आप देखें बाहुबली भगवान मंदिर, ये तीसरा वाला जो लास्ट अंतिम है। मैं यहाँ से गुज़र रहा था एक्चुअल में, तो मैंने सोचा जब मैं गुज़र रहा हूँ तो क्यों ना आज देखा जाए, अगर jain mandir खुला हो तो मज़ा आ जाएगा।